आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कॉन्सेंट्रेटेड Thandai घर पर ही कैसे बनाते हैं। जी हाँ, हम यहाँ पर Thandai का पाउडर नहीं बनाएंगे, बिल्कुल मार्केट में मिलते हैं वैसे ही हम Thandai Syrup बनाएंगे और वो भी चीनी का बिना इस्तेमाल किए। रेसिपी बहुत ज़्यादा इजी है और ये कॉन्सेंट्रेटेड सिरप आप एक महीने तक स्टोर करके फ्रिज में रख सकते हैं। यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये सिरप मार्केट में मिलने वाले सिरप से भी बहुत ज़्यादा प्योर और अच्छा बनता है और बहुत ज़्यादा कूलिंग इफेक्ट देता है। और आपका जब भी Thandai पीने का मन करे आप इसे एक मिनट में बनाकर पी सकते हैं। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Shraddha और आप सबका स्वागत है मेरे channel cooking time with Shraddha पर। तो चलिए इस होली और गर्मियों के सीज़न को मनाते हैं Thandai घर पर बनाकर। तो सबसे पहले Thandai बनाने के लिए जो मसाले और नट्स होते हैं उन्हें हम पानी में सोक करके रखेंगे, जिससे नट फूल भी जाए और मसाले का फ्लेवर उसमें पूरी तरह से आ जाए। इसके लिए एक बोल में हम लेंगे तीन टेबलस्पून बादाम, एक टेबलस्पून पिस्ता, एक टेबलस्पून काजू, एक टेबलस्पून मगज यानी वाटरमेलन के ड्राई सीड्स, एक टेबलस्पून खसखस जिसे पॉपी सीड्स भी कहा जाता है। अब हम डालेंगे सबसे इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट एक टेबलस्पून काली मिर्च यानी ब्लैक पेपर। Thandai में जो हल्का सा स्पाइसी सा फ्लेवर आता है ना, वो इसी से आता है। अब इसमें हम डालेंगे आधा टेबलस्पून सौंफ। ये सारी वही चीज़ें हैं जो खुशबू के साथ साथ ठंडक भी देती है और समर में हमें बहुत ज़्यादा रिफ्रेशिंग फील होता है। फिर हम इसमें डालेंगे चार से पाँच इलायची, दो से तीन टेबलस्पून सूखे गुलाब के पत्ते। अगर सूखे गुलाब के पत्ते नहीं हैं तो जब हम नट्स और मसालों को पीसते हैं उस समय आप दो टेबलस्पून गुलकंद डाल सकते हैं। अब इसमें जाएगा एक चुटकी केसर। थोड़ा सा केसर हम सिरप बनाते वक्त डालेंगे, तो इसके लिए हम यहाँ पर सिर्फ एक चुटकी केसर डाल रहे हैं। अब इन सारे नट्स और मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी हमारा ड्राई मिक्सचर बनकर तैयार है। अब इसे हमें पानी डालकर भिगोना पड़ेगा। इसके लिए अब इसमें हम डालेंगे थ्री फोर्थ कप गर्म पानी। गर्म पानी डालने की वजह से हम इसे सिर्फ चार से पाँच घंटा भिगोएंगे तो भी काफ़ी है। अगर सादे पानी में भिगोना है तो आपको इसे छः से सात घंटे तक भिगोना पड़ेगा। अब सिर्फ चार घंटे भिगोने के बाद ही आप देख सकते हैं कि सारे नट्स बहुत ही अच्छे से फूल गए हैं और आप इसे स्मेल कर सकते हैं कि Thandai की जो भीनी भीनी खुशबू होती है ना, वो इसमें आ गई है। अब इसे हम एक मिक्सी जार में डाल देंगे और इसका एक स्मूथ फाइन सा पेस्ट हम बना लेंगे। जैसा मैंने आपको कहा था कि सूखे गुलाब के पत्ते अगर नहीं हैं तो आप इस स्टेज पर दो टेबलस्पून गुलकंद इसमें डाल सकते हैं। लेकिन जैसे आपको पता रहेगा कि गुलकंद में काफ़ी सारी चीनी होती है, तो इस रेसिपी में आप सूखे गुलाब के पत्तों का इस्तेमाल करने का ट्राई करें। अब इसे पीसते वक्त अगर ज़रूरत पड़े तो एक से दो टेबलस्पून पानी इसमें डालकर हम इसका एक फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि इसका फ़ाइन पेस्ट हमने बना लिया है।
तो हमारा Thandai का पेस्ट बनकर तैयार है। अब हम एक डीप पैन गरम करने के लिए रख देंगे। मैंने यहाँ पर थोड़ा सा बड़ा और डीप पैन लिया है और इसमें हम डालेंगे एक कप पानी और 300 ग्राम गुड़। एक ध्यान रखें कि जिस गुड़ से चिक्की बनाई जाती है उस गुड़ का हमें यहाँ पर इस्तेमाल नहीं करना है, बल्कि जो गुड़ हम घर में इस्तेमाल करते हैं रोज़ के खाने में, उसी गुड़ का हमें यहाँ पर यूज़ करना है। अब आगे हमें क्या करना है कि फ्लेम को हाई रखना है और इसे गुड़ को मेल्ट होने तक हमें इसे पकाना है। यहाँ पर ध्यान रखिए कि हमें इसकी चाशनी नहीं बनानी है, बस गुड़ जब तक पिघल न जाए तब तक हमें इसे पकाना है। जब गुड़ पूरी तरह से पिघल जाए तब हमें उसमें नट्स और मसाले का जो हमने पेस्ट बनाया है वो हमें डालना है। अब लगभग तीन से चार मिनट बाद गुड़ पानी में अच्छी तरह से घुल गया है। अब गैस की फ्लेम हम धीमी कर देंगे और इसमें डालेंगे नट्स और मसाले का पेस्ट जो हमने बना कर रखा है और फिर इसे गुड़ के घोल के साथ अच्छी तरह से मिक्स करके बढ़िया तरीके से पकाएंगे। मिक्सी में बचे हुए पेस्ट को हम बिल्कुल वेस्ट नहीं करेंगे और उसमें एक दो टेबलस्पून पानी डालकर उसका घोल बनाकर हम इसमें डाल देंगे। अब इस मिक्सचर को हमें लो टू मीडियम फ्लेम पर 10 से 12 मिनट के लिए हमें अच्छे से पका लेना है। इस प्रोसेस से जो Thandai Syrup है वो कॉन्सेंट्रेटेड बन जाता है और हम इसे एक महीने के लिए फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। जब ये पूरी तरह से मिक्स हो जाए और एक उबाल आ जाए तब हम इसमें डाल देंगे आधा टीस्पून दालचीनी पाउडर, आधा टीस्पून जायफल पाउडर और दो चुटकी केसर। इन सारे मसालों से बहुत ही अच्छी खुशबू और एकदम बढ़िया सा फ्लेवर हमारी Thandai में आ जाएगा। अब हम इन्हें अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। थोड़ी देर के बाद धीरे-धीरे ये गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। आप यकीन मानिए, इस बनने वाली Thandai का स्वाद इतना बढ़िया आ जाता है कि आप वो मार्केट वाली Thandai को भूल जाएंगे। और हमने इसे बिना चीनी डाले बनाया है और बहुत सारी पौष्टिक चीज़ें डाली है जो मार्केट में मिलने वाली Thandai में नहीं होती। लो टू मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट तक उबलने के बाद हम इसमें डालेंगे वन फोर्थ टीस्पून हल्दी। हल्दी से एक इसमें बढ़िया सा कलर आ जाएगा और ये एक तरह से इम्यूनिटी बूस्टर का भी काम कर लेगी। और हम यहाँ पर कॉन्सेंट्रेटेड Thandai Syrup बना रहे हैं, जिसे होली के दिन आप इससे Thandai एक मिनट में बना सकते हैं। अब आठ से दस मिनट के बाद इसका कलर हल्का सा चेंज होने शुरू हो गया है, थोड़ा सा डार्क हो गया है, इसकी कंसिस्टेंसी काफ़ी गाढ़ी हो गई है और हल्का सा ग्लॉसीनेस इसके ऊपर आ गया है। हम इसे और दो से तीन मिनट पकाएंगे। टोटल दस से बारह मिनट हमें इसे पकाना है, जिससे ये और थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा। अब दस से बारह मिनट इसे पकाने के बाद आप चम्मच के ऊपर एक देख सकते हैं कि एक हल्की सी लेयर सिरप की आ रही है। इसका मतलब हमारा सिरप बिल्कुल बनकर तैयार है। ठंडा होने के बाद ये और गाढ़ा हो जाता है, तो अब हम गैस बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद सिरप को हम ग्लास की बॉटल में भर देंगे।
जितनी क्वांटिटी हमने इस्तेमाल की है उसमें आधे लीटर से थोड़े से ज़्यादा सिरप हमारा बनकर तैयार हो जाता है और इसे आप एक महीने तक फ्रिज में रखकर स्टोर कर सकते हैं। तो चलिए अब इस तैयार सिरप से हम एक मिनट में Thandai बना देते हैं। मैं यहाँ पर दो ग्लास Thandai बना रही हूँ, तो दोनों ग्लासेस में हम डालेंगे तीन तीन टेबलस्पून सिरप और फिर हम इसमें ऐड करेंगे एक एक कप एकदम ठंडा दूध और फिर हम इसे चम्मच से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इसे ब्लेंडर में भी बना सकते हैं। आप देख सकते हैं कि कितना बढ़िया सा कलर और टेक्सचर इसमें आ गया है। गार्निशिंग के लिए हम इसके ऊपर डालेंगे थोड़े से गुलाब के पत्ते, थोड़ा सा कटा हुआ पिस्ता और बादाम और थोड़ा सा केसर। तो लीजिए, घर में बनी हुई अपनी Thandai बिल्कुल तैयार है। तो आप ये Thandai बिल्कुल ऐसे ही ट्राई कीजिएगा, ये बहुत ही अच्छा फ्लेवर और ठंडक आपको देगा। ये Thandai हमने गुड़ से बनाई है, चीनी नहीं डाली है और जो मार्केट में बनती है उसमें क्या डलता है वो हमें पता नहीं और उसमें काफ़ी सारी चीनी होती है। तो आप ये Thandai घर पे ज़रूर ट्राई करना। आप इस Thandai Syrup से Thandai कुल्फ़ी, Thandai खीर, Thandai फिरनी काफ़ी सारे डेजर्ट्स बना सकते हैं। और इस Thandai Syrup को बनाने के लिए बस लगते हैं 15 से 20 मिनट। तो देर किस बात की, आप इस होली पर अपने घर पर ही Thandai बनाइए और इसी तरह खाते रहिए, खुश रहिए।